सो, अगर आपको फैक्ट्स के साथ और विद थोड़ी सी हिस्ट्री और इंट्रोडक्शन के साथ बताऊं तो 2010 में एप्पल ही एक ऐसी कंपनी थी जिसने सबसे पहला tablet निकाला था जिसे आप ipad बोलते हो। और जब उन्होंने ipad निकाला था ना तो उन्होंने उसको पेटेंट करवा लिया था। कोई भी कंपनी जब एक नई टेक्नोलॉजी, एक नया डिवाइस खुद से रिसर्च करके बना के निकालती है तो उसको वो पेटेंट करवा लेते हैं ताकि उस नाम को कोई यूज़ नहीं कर पाए और वो नाम उन्हीं के साथ रह जाए, तो उसे हम पेटेंट बोलते हैं। सो यहाँ पर एप्पल ने जो है उसको पेटेंट करवा लिया। सो अब बात ये आई कि जब मार्केट में ipad आ गया तो बाकी कंपनियों ने ये डिसाइड किया कि हम जो भी निकालेंगे उसको हम tablet बोलेंगे। सो बाकी कंपनियों के जो आते हैं वो आते हैं Android वाले tablet, और जो एप्पल निकालता है वो होते हैं ipad. अब कायदे से देखें तो दुनिया का सबसे पहला tablet एप्पल ने नहीं निकाला था। दुनिया का अगर सबसे पहला tablet की अगर आप बात करेंगे तो वो लाइनस कंपनी का था जो 1987 में निकाला गया था। लेकिन वो खैर एक कह सकते हो कि वो शुरुआत थी, ठीक है, उसको प्योर फॉर्मेस्ट ऑफ tablet नहीं कह सकते, प्योर यूज़ नहीं कह सकते tablet का, लेकिन वो एक शुरुआत थी। उस डिवाइस को देखते हुए इंस्पायर्ड होते हुए एप्पल ने 2010 में निकाला। कहाँ 1987 और कहाँ 2010। तो यहाँ से शुरुआत होती है ipad की और tablet की। कौन से स्टूडेंट को ये टारगेट करता है ये जो डिवाइस है, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे हैं जिनके माइंड में आज भी आंसर नहीं है कि एक्चुअली में tablet लेना क्यों चाहिए, कौन सा प्रॉब्लम सॉल्व कर रहा है ये। सबसे पहले बना कंप्यूटर। कंप्यूटर जो इतने हैवी बड़े बड़े मॉनिटर्स हुआ करते थे, एकदम डब्बे जैसे मॉनिटर और एकदम हैवी सीपीयू हुआ करते थे, उसको थिनेस्ट फॉर्म में करने की कोशिश की गई। टेक्नोलॉजी बढ़ती चली गई, चिप छोटे होते चले गए, लेकिन फिर भी उसकी एक लिमिटेशंस थी कि वो हमेशा डेस्क पे रखा रहेगा और एक ही जगह पर रखा रहेगा। ये पीसी की लिमिटेशंस, पर्सनल कंप्यूटर की लिमिटेशंस रही है। उसके बाद कंपनी ने डिसाइड किया कि यहाँ से इस प्रॉब्लम को सॉल्व करते हुए उन्होंने निकाला लैपटॉप। लैपटॉप का मतलब था लैप के ऊपर टॉप, लैपटॉप मतलब लैप के ऊपर रखने के लिए। इसका मतलब ये हुआ आपके पैर के ऊपर रखने के लिए, तो उसका नाम था लैपटॉप। लैपटॉप निकाला। समवॉट आप कह सकते हैं कि सिर्फ पीसी को आप ये कह सकते हो कि जहाँ पर वो कमियां दिख रही थी उस जगह को रिप्लेस करने के लिए, उस जगह को फिल करने के लिए, उस गैप को फिल करने के लिए लैपटॉप को निकाला गया। साथ ही साथ एक और डिवाइस मार्केट के अंदर थी जो कि था आपका मोबाइल। अब आपका मोबाइल आप जानते ही हैं कि कितना यूज़फुल है। आप कॉल कर सकते हो, आप फोटो खींच सकते हो, आप डॉक्यूमेंट्स कर सकते हो, आप यूट्यूब वीडियोस देख सकते हो, आप मल्टीमीडिया कंजप्शन कर सकते हो, आप उसमें ऐप्स चला सकते हो। फ़ोन हैंडी था, पॉकेट फ्रेंडली था और पॉकेट में जा सकता था ईजिली, ये बात तो फिक्स थी। लेकिन फ़ोन के अंदर सिर्फ ऐप्स चल सकते थे, सॉफ्टवेयर्स नहीं चलते। अब जैसे मान लीजिए मुझे प्रेजेंटेशन देनी है, मुझे कॉलेज के अंदर प्रेजेंटेशन देनी है, मुझे क्लाइंट के सामने प्रेजेंटेशन देनी है, मैं अपना पर्सनल फ़ोन निकाल के अगर उन्हें दिखाने बैठूँ तो कितना ऑकवर्ड हो जाएगा या कितना अनप्रोफेशनल हो जाएगा कि मैं एक छोटे से स्क्रीन पे दिखा रहा हूँ और वो भी अपना पर्सनल फ़ोन, ठीक है। सो वो चीज़ का एक मेजर लैक जो है वो रहा। सो यहाँ पर कंपनी ने इसका सॉल्यूशन निकाला और वो था ipad या आप कह सकते हो कि tablet, जो कि एक मोबाइल और एक लैपटॉप के बीच के गैप को फिल करता है। फॉर एग्जांपल आपको अगर मैं इसका यूज़ बताऊं तो इसका यूज़ साथ में ये है, मान लीजिए मुझे साइट पे जाना है, बाय प्रोफेशनल मैं एक architect हूँ, मुझे साइट पे जाना है, मैं हर वक्त पेपर कैरी करके नहीं चलूँगा, कब किस क्लाइंट की कॉल आ जाए और वो मेरे को कौन से साइट पे बुला ले, मैं वहाँ चला जाऊँ, तो मैं हर वक्त पेपर कैरी नहीं करूँगा, है ना। लेटेस्ट ड्राइंग की मेरे पास फाइल्स हर वक्त नहीं होंगी। सो क्या होगा, मेरे ऑफिस में मान लीजिए मेरे एम्प्लॉयज़ काम कर रहे हैं और वो एम्प्लॉय अगर काम कर रहे हैं तो मेरे मेरे पास अगर tablet है तो मैं क्या करूँगा, लैपटॉप निकालना उतना हैंडी नहीं होगा साइट पे एज़ कंपेयर टू tablet, और tablet की स्क्रीन क्योंकि बड़ी है तो मैं tablet निकालूंगा, वहाँ पर अपनी लेटेस्ट ड्राइंग देखूँगा और वो देख सकता हूँ। दूसरा, मैं tablet से डॉक्यूमेंटेशन कर सकता हूँ। तीसरा, मैं tablet पे एस पेन stylus के थ्रू लिख सकता हूँ, notes बना सकता हूँ। ये चीज़ आप फ़ोन में कर सकते हो, लेकिन मेजर कंसर्न अगेन वही है कि उसका स्क्रीन इतना छोटा होता है कि आप या तो अपना हाथ रखोगे, पाम जिसे हम बोलते हैं, या फिर लिखते बैठोगे, ठीक है। तो ये लिमिटेशन जो फ़ोन के साथ और जो लैपटॉप के साथ आ रही थी उसके बीच के गैप को फिल करने के लिए जो है वो बनाया गया। साथ ही साथ मीडिया कंजप्शन अगर आपको करना है तो मीडिया कंजप्शन के लिए क्या था, अगेन मोबाइल का स्क्रीन बहुत छोटा था, लैपटॉप जो है वो लैब पे ही रखना पड़ रहा है, आपको कोई बेस चाहिए, लेकिन tablet को कोई बेस नहीं चाहिए, tablet आप हाथ में दे सकते हो, स्क्रीन का साइज़ बड़ा है तो वहाँ पर मल्टीमीडिया कंजप्शन हो सकता है। सो यहाँ पर दो टाइप के जो है वो tablet निकल के आए। आप भले कंपनी कोई भी गिमिक कर ले, लेकिन दो ही टाइप के होते हैं। एक होता है वो यूज़र जो मल्टीमीडिया कंजप्शन करना चाहते हैं और एक होता है वो यूज़र जो कि ऑफिस productivity बढ़ाना चाहते हैं। सो ऑफिस productivity बढ़ाने के लिए और मल्टीमीडिया कंजप्शन करने के लिए tablet बनाए गए। लेकिन again back to the question जो कि मैंने आपको कहा था, और वो ये कि असल मायनों में tablet कौन सा लें अगर आज भी लेना है तो। जब आप Android फ़ोन चलाते हो और जब उसके बाद आप tablet को चलाते हो, सो आपको वो फीलिंग आती है कि आप मोबाइल का बड़ा भाई चला रहे हो, मोबाइल का बड़ा भाई चला रहे हो। आपको प्योरली पता चलता है कि ये फ़ोन से इन्फ्लुएंस्ड हो के बना है, फ़ोन से इन्फ्लुएंस्ड हो के बना है, उसकी अपनी कोई पहचान नहीं है अगर आप tablet की बात करोगे। सो एक्चुअली में क्या होता है, जो डेवलपर होते हैं ना, जो tablet को बनाते हैं, वो ज़्यादा ध्यान नहीं देते tablet पे कि जब इस छोटे वाले फ़ोन में एप्लीकेशन को खोलते हैं और जब उसको बड़े फ़ोन में खोलेंगे, दस इंच के स्क्रीन में खोलेंगे जो कि हमारा tablet है, तो वो उसके हिसाब से ऑप्टिमाइज़ करके अच्छा या खूबसूरत नहीं बनाते, ठीक है। यू यू आई जिसे हम बोलते हैं यूज़र इंटरफेस, वो उतना अच्छा नहीं रहता, यूज़र एक्सपीरियंस उतना अच्छा नहीं रहता, क्योंकि वो उसको डेवलप करते हुए नहीं बनाते। एक फ़ोन के लिए डिवाइस बना लेंगे या एप्लीकेशन बना लेंगे या वेबसाइट बना लेंगे और एक लैपटॉप के लिए बना लेते हैं, लेकिन वो tablet के लिए नहीं बनाते। tablet उनके बीच में ऑटोमेटिकली एक आ जाता है, उसका बड़ा बड़ा भाई दिखने लग जाता है। लेकिन वहीं पर अगर ipad की बात करूँ तो एप्पल इतने अच्छे से अपने आप को ऑप्टिमाइज़ करता है कि वो फ़ोन के लिए अलग एप्लीकेशन बनाता है, उसी एप्लीकेशन को अगर उसको चलवाना है ipad में तो वो उसके लिए अलग से उसको डेवलप करता है, अलग से, मतलब मेन्यू कहाँ होना चाहिए और क्या कहते हैं सर्च बार कहाँ होना चाहिए, टाइटल किधर लिखा होना चाहिए, उसके लिए अलग से वो ऑप्टिमाइज़ करता है। तो ये एप्पल की सबसे अच्छी बात है कि वो हर एक ऐप के लिए सोचता है कि हाँ इसको tablet में चलना है तो tablet जैसा दिखे, ना कि फ़ोन का बड़ा भाई दिखे। सो ये एक मेजर डिफरेंस है। लेकिन that doesn't mean कि आपको tablet नहीं लेना चाहिए और सिर्फ ipad लेना चाहिए। अब ये चीज़ देखिए बजट पे होता है, दूसरा सॉफ्टवेयर पे होता है, तीसरा आपके एक्सपीरियंस पे होता है कि आप बचपन से चलाते हुए क्या आए हो। अगर आप एंड्रॉयड चलाते हुए आए हो तो आपको एंड्रॉयड की तरफ जाना चाहिए और आपका जो बजट अलाउ करता है उसके अकॉर्डिंग लेना चाहिए। तो यहाँ पर स्टार्ट करते हैं इस वीडियो का मेन कंटेंट, और वो ये है कि टॉप फाइव tablet अंडर 50,000। तो यहाँ पे फिफ्थ नंबर पे जो मैंने tablet रखा है वो लेनोवो कंपनी की तरफ से आता है, tablet P11 Pro. सो यहाँ पर ये जो P11 Pro है वो आपको लुक्स और स्लीक ये सब तो दिखेगा ही दिखेगा, क्योंकि वो जाहिर सी बात है वो फ़ोन का एक अच्छा वर्जन निकाला गया है और फ़ोन और tablet के बीच के गैप को फिल करने के लिए बनाया गया है, ठीक है। तो स्लिम लुक, पतला दिखना, अच्छा दिखना, बेजल फ्री दिखना, ये सारी चीज़ें आप लोग को देखने को मिलेंगी। लेकिन अगर इस tablet के डिस्प्ले साइज़ और स्क्रीन साइज़ की बात करें तो वो आपको 11.5 इंच का देखने को मिलता है विद 2K OLED panel के साथ, मतलब कि एकदम क्लिस्टर क्लियर हर एंगल से व्यूइंग एंगल आप लोगों को देखने को मिलेगा। प्रोसेसर की अगर बात करूं तो क्योंकि ये मोबाइल का बड़ा वर्जन होते हैं, ठीक है, और मोबाइल के प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए जो उनकी लिमिटेशंस है उनको सॉल्व करने के लिए बनते हैं, तो इसमें जो प्रोसेसर होते हैं ना वो अक्सर आप लोगों को देखने को मिलेंगे कि वो मोबाइल वाले ही होते हैं। और इस केस में इसके पास जो प्रोसेसर है वो है स्नैपड्रैगन सेवन थर्टी जी। वहीं पर अगर इसके बैटरी की बात करें तो बैटरी 8600 एम एच का देखने को मिलता है। अब 8600 एम एच का क्यों देखने को मिल रहा है? अगर फ़ोन की बात करें तो 3000 4000 का ही होता है, क्योंकि यहाँ पर स्क्रीन साइज़ ज़्यादा है, तो स्क्रीन साइज़ ज़्यादा है तो उसके लिए ज़्यादा बैटरी कंजप्शन लगेगा, और जब ज़्यादा बैटरी कंजप्शन लगेगा तो उसको लॉन्ग आवर्स में चलाने के लिए यहाँ पर इसके एम एच को ज़्यादा दिया जाता है, जो कि इस tablet में आता है 8600 एम एच का। कैमरे के लिए वैसे भी tablet जाना नहीं जाता। अब मान लीजिए आप कहीं रास्ते में चल रहे हो और आपको कोई सीनरी पसंद आ जाए तो आप जेब से फ़ोन निकालेंगे या एक स्लीक बैग से tablet निकाल के फ़ोटो खींचेंगे। तो इसका मेन पर्पज़ कभी भी फ़ोटो या फोटोग्राफी के लिए नहीं होता। इसका जो मेन पर्पज़ होता है वो वीडियो कॉलिंग के लिए और बेसिक किसी की फ़ोटो लेनी है या कॉन्फ्रेंस पे जाना है तो उसके लिए होता है। अगर और मैं अगर इसके वेरिएंट की बात करूँ तो छः जी बी रैम के साथ और स्टोरेज जो है वो one twenty eight G B, storage जो है वो one twenty eight G B के साथ जो वेरिएंट आता है वो आपको अप्रॉक्स अप्रॉक्स प्राइस में पड़ेगा फोर्टी थाउजेंड रुपीज़ का। फोर्थ नंबर पे मैंने जिस tablet को रखा है वो आता है शायोमी की तरफ से, xiaomi Pad 5। और ये जो xiaomi Pad 5 है ये मेरे पास भी यही है, अगर आप देख सकते हैं यही शायोमी का है Pad 5। इस tablet को मैंने किस रीज़न से लिया है, क्योंकि ये इस प्राइस में आने वाला पहला ऐसा tablet है जो अपने पीछे वालों को भी और अपने थोड़े से आगे वालों को भी बीट करता है प्रोसेसर के मामले में। फ्लैगशिप फ़ोन में जो प्रोसेसर आता है ना, वो प्रोसेसर इसके अंदर लगा हुआ है। कौन सा प्रोसेसर है वो? वो प्रोसेसर आप लोगों को देखने को मिलेगा 860, स्नैपड्रैगन 860 का, मतलब फ्लैगशिप लेवल का प्रोसेसर इसके अंदर माना जाता है। अगर मैं बात करूं इसके अदर डिस्प्ले साइज़ की, तो डिस्प्ले साइज़ आप लोग को यहाँ पर 10.95 10.95 इंच का देखने को मिलेगा। अब आप मेरे से अंदाज़ा लगा सकते हो हाथ में कितना है, ठीक है, लैंडस्केप मोड में भी 10.95 मतलब कि ऑलमोस्ट 11 इंच का आप कह सकते हो, विद 2.5 रेजोल्यूशन का देखने को मिलेगा। 2.5 के रेजोल्यूशन का आप लोगों को देखने को मिलता है, प्लस 120 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट है। अगर आप गेमिंग करना चाहते हो, मल्टीमीडिया करते हो, ठीक है, तो आपके ये 120 हर्ट्ज़ का देखने को मिलेगा रिफ्रेश रेट स्क्रीन का। वहीं पर अगर बात करें इसके बैटरी पावर की तो 8720 एम एच का देखने को मिलता है और 22 वोल्ट का जो है ना इसका चार्जर आता है, 22 वाट का जो है चार्जर आता है, ताकि जल्दी फास्ट चार्ज कर सके। इसमें जो थोड़ा सा नुकसान वाली बात है वो ये है कि इसमें फिंगरप्रिंट सेंसर नहीं है और वैसे भी मेरे लिए वो प्रेफरेंस था भी नहीं। वहीं पर अगर हम लेनोवो के टैब की बात करें तो उसमें फिंगरप्रिंट सेंसर है, लेकिन इसमें फिंगरप्रिंट सेंसर नहीं है। आपको डायरेक्ट यहाँ पे बटन होता है उससे ही क्लिक करके इसको ओपन करना पड़ता है टैप करके। लेकिन वहीं पर अगर इसके कैमरे की बात करें, कैमरे क्वालिटी की बात करें, तो यहाँ पे आपको एक कैमरा देखने को मिलता है, वो भी तेरह मेगापिक्सल का। और ये जो तेरह मेगापिक्सल का है ये फोर के रिकॉर्डिंग के साथ आता है, मतलब आप फोर के की रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। अब वैसे कायदे से देखा जाए तो ये आ, कैमरे के लिए, फोटोग्राफी के लिए तो होता नहीं है, लेकिन फिर भी ये है कि हाँ इसमें फीचर्स तो दे रखे हैं। अब लेकिन इसमें ये एक एक्स्ट्रा फीचर जो मेरे को अच्छा लगा वो है फ्लैश लाइट। कई बार मेरे को होता है कि फ्लैश लाइट चाहिए होता है, तो हाँ मेरे को फ्लैश लाइट मतलब स्पेशली सिर्फ फ्लैश लाइट ही चाहिए, तो वो फ्लैश लाइट इसके अंदर है, तो मेरे को वहाँ पर कोई मेजर कंसर्न नहीं है। फिंगरप्रिंट मेरे को नहीं चाहिए था तो फिंगरप्रिंट को मैंने ज़्यादा वैल्यू नहीं दिया और उसको कॉन्स में लेते हुए मैंने फिर भी इस tablet को खरीदा। और वहीं पर इसके वेरिएंट की बात करूं तो यहाँ पे आपको दो वेरिएंट देखने को मिलता है, एक चार जी बी रैम के साथ आता है और एक छः जी बी रैम के साथ आता है। जो ये वाला है वो सिक्स जी बी रैम के साथ है और इसमें टू फिफ्टी सिक्स का स्टोरेज देखने को मिलता है। लेकिन अगर कॉन्स की अगर बात करें तो आप इसको एक्सपेंड नहीं कर सकते। 256 अगर आपने ले लिया तो मतलब ले लिया, क्योंकि इसमें कोई भी कार्ड स्लॉट देखने को नहीं मिलता। तो यहाँ पर इसके साथ बस यही प्रॉब्लम है कि आपको 256 तक ही लिमिट रखना पड़ेगा। बाकी अगर आप चाहो तो इसमें सी टाइप चार्जर है, तो वहाँ से अगर आपको कोई हार्ड डिस्क लगा सकते हो एक्सटर्नल तो वो आप लगा लो, वेल एंड गुड, वैसे काम कर सकता है, लेकिन वैसे आप एक्सपेंड इसको नहीं कर सकते। लेकिन वहीं पर अगर इसके प्राइस की बात करूँ ना तो प्राइस जो है वो अनबीटेबल है। अप्रॉक्स आप कह सकते हो कि Amazon पे आपको थर्टी थाउजेंड का देखने को मिल जाएगा, जो मेरा वाला वेरिएंट है। इससे कम वाला वेरिएंट लोगे तो वो भी आप ले सकते हो, वो ट्वेंटी फाइव थाउजेंड के अप्रॉक्स आप लोगों को देखने को मिल जाएगा, हल्का सा ऊपर या हल्का सा नीचे। तो इसका जो बेस्ट बाय लिंक है वो मैं नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से क्लिक करके दोनों ही वेरिएंट को चेकआउट कर सकते हो अपने अकॉर्डिंग जो भी आपको देखना है। अब यहाँ पर जो थर्ड नंबर पे मैंने tablet रखा है वो देखने को आता है, और जिसे हम रियल tablet बोलते हैं या रियल iPad बोलते हैं, वो है एप्पल की तरफ से। और एप्पल का ipad mini आप ले सकते हो और ये आपको अंडर फिफ्टी थाउजेंड के अंदर देखने को मिलेगा। मतलब कि इसकी जो प्राइस रेंज है वो आपको फिफ्टी के अप्रॉक्स देखने को Amazon पे लिस्ट किया हुआ दिख जाएगा। इसका जो बेस्ट बाय लिंक है वो आपको अगेन डिस्क्रिप्शन में देखने को मिलेगा। लेकिन अगर इसके परफॉर्मेंस की बात करें, अब क्योंकि ये iPad है और एक ट्रू tablet है, तो सबसे पहले अगर मैं इसके डिस्प्ले साइज़ की बात करूं तो यहाँ पे आपको 8.3 इंच का देखने को मिलता है। अब 8.3 का क्यों है, 10 का क्यों नहीं है? क्योंकि इसका नाम है मिनी। तो मिनी के अकॉर्डिंग साइज़ थोड़ा सा एक हाथ में आप पकड़ सको और एक हाथ से चला सको, उसके अकॉर्डिंग इसको रखा गया है मिनी, जो कि है 8.3 इंच का। और अगर मैं प्रोसेसर की बात करूं तो प्रोसेसर आप लोगों को देखने को मिलता है ए फिफ्टीन बायोनिक चिपसेट के साथ, जो कि अगेन एप्पल ही प्रोवाइड करती है या एप्पल ही इसको डेवलप करती है, और ए फिफ्टीन बायोनिक चिपसेट के साथ देखने को मिलता है। अब देखिए, कायदे से आपके दिमाग में आ रहा होगा कि अब ये इसको कैसे कंपैरिजन करें किसी भी tablet के साथ कि उसका प्रोसेसर अच्छा है या इसका प्रोसेसर अच्छा है। सिर्फ प्राइस रेंज से तो डिसाइड नहीं कर सकते। तो देखिए, कायदे की बात मैं आप लोगों को रफली अराउंड बताऊं, जब मैंने इसका बेंचमार्क देखा था ना, तो ए फिफ्टीन को, ए फिफ्टीन चिपसेट को मैंने एट सिक्सटी स्नैपड्रैगन से कंपैरिजन किया तो डबल का फ़र्क है। मतलब इसकी जो परफॉर्मेंस है ए फिफ्टीन बायोनिक चिपसेट जो है, इसके जो बेंचमार्क है वो डबल का फ़र्क है। वहीं पर अगर इसके बैटरी की बात करूँ तो बैटरी आप लोग को देखने को मिलता है पाँच हज़ार एक सौ चौबीस एम एच का ओनली। अब आपके माइंड में क्वेश्चन आएगा और वो ये कि आखिर इतना छोटा बैटरी तो फिर इसका मतलब परफॉर्मेंस तो बहुत कम रहेगी, मतलब लॉन्ग लास्टिंग तो ज़्यादा नहीं रहेगा, बार बार चार्ज में लगाना पड़ेगा। तो इसका मैं आंसर दूंगा, लेकिन उससे पहले हम बात कर लेते हैं इसके कैमरे की। तो कैमरा यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलता है, रियर में भी एक और फ्रंट में भी एक, और दोनों ही आपको 12 मेगापिक्सल का देखने को मिलता है और आप 4K रिकॉर्डिंग कर सकते हो इसके अंदर। तो हाँ जी, हमारा क्वेश्चन रह गया था, क्वेश्चन ये था कि बैटरी इतनी कम है तो काम कैसे चलेगा। तो मैं यहाँ पर आपको बता दूं, अगेन एप्पल की एक और तारीफ़ कर लेते हैं जो कि है और मार्केट में लीड क्यों करता है उसका रीज़न है। आप मान लीजिए अगर हम बात करें कंप्यूटर की, लैपटॉप के, अदर ब्रांड के, या फिर हम tablet की बात करें, तो ये लोग क्या करते हैं, ये लोग मैन्युफैक्चर हर, हर एक, अ, उसके अंदर का hardware नहीं करते हैं। जैसे मान लीजिए कि अगर उनको रैम लगाना है, ठीक है, तो वो रैम क्या करेंगे, सैमसंग से बनवा लेंगे, ठीक है, सैमसंग रैम बनाती है तो सैमसंग का रैम ले लिया। प्रोसेसर चाहिए तो प्रोसेसर कौन बनाता है, इंटेल या ए एम डी, अगर कंप्यूटर डेवलप कर रहे हैं हम, है ना, तो वहाँ से उठाया और डाल दिया। उसके बाद इनको चाहिए स्टोरेज, तो स्टोरेज डब्ल्यू डी का ले लिया, सीगेट का ले लिया, सैमसंग का ले लिया, ट्रांजेंट का ले लिया, है ना, ये कोई भी कंपनी का उठाया, अ, स्टोरेज जिसे हम हार्ड डिस्क बोलते हैं, और वो लगा दिया। तो मतलब कि अंदर जो है वो कंपोनेंट अलग-अलग कंपनी के लगे हुए होते हैं, ठीक है, और उसके बाद जाके वो एक लैपटॉप बनता है या एक पीसी बनता है, ठीक है। Same goes with tablet also, ठीक है। अब जो tablet आपको देखने को मिलता है, दो प्रोसेसर देखने को मिलते हैं, एक मीडियाटेक कंपनी बनाती है और एक स्नैपड्रैगन है, ठीक है। वहीं पर एक और प्रोसेसर अब बनाने लग गई, अगर आप मोबाइल में देखोगे तो जाइनोस करके है जो कि आपकी सैमसंग बनाती है। तो अगर मैं एप्पल की बात करूं तो एप्पल अपने सारे hardware खुद बनाता है, और जो hardware खुद बनाता है उसकी ट्यूनिंग इतनी अच्छी होती है, आपस में hardware की ट्यूनिंग इतनी अच्छी होती है कि भले ही आपको वो नंबर पे कम दिखे, लेकिन वो इनको बीट करने के साथ-साथ इनसे डबल ऊपर रहती है। मतलब आपको भले ही आपको इसकी एम एच सिर्फ 5000 दिख रही हो, लेकिन इससे ज़्यादा डबल चलती है एप्पल का एक tablet एज़ कंपेयर टू जो इसके पास 8000 एम एच का आप लोगों को tablet देखने को मिलेगा।
क्योंकि इनकी ट्यूनिंग अच्छी है, इनका प्रोसेसर भी खुद का है। बायोनिक चिपसेट ए फिफ्टीन किसका प्रोसेसर है? एप्पल का बनाया हुआ है, एप्पल का डेवलप किया हुआ। इनका रैम भी खुद का होता है, इनका डिस्प्ले भी जनरली खुद का ही होता है। और साथ ही साथ मैं बात करूं तो ये ग्राफिक्स कार्ड की तरफ भी खुद ही जा रहे हैं, खुद ही डेवलप करने की कोशिश कर रहे हैं, अगर मैं लैपटॉप की बात करूं और अदर प्रोडक्ट्स की बात करूं तो। इसलिए इनकी ट्यूनिंग आप लोग को बहुत ही अच्छी और बहुत रिफाइंड देखने को मिलती है, क्योंकि ये खुद ही डेवलप करते हैं। तो I hope so कि आपको समझ में आया होगा Apple ipad mini. और वहीं पर अगर इसके प्राइस की मैं बात करूँ तो प्राइस आप लोग को देखने को मिलेगा 45 से 50 के के अंदर आप लोग को Amazon पे देखने को मिल जाएगा। और कौन सा वेरिएंट देखने को मिलता है 45 से 50 के अंदर? सिक्सटी फोर जी बी का स्टोरेज जो होगा वो वाला आपको वेरिएंट देखने को मिलता है। और इसके अंदर सबसे अच्छी न्यूज़ मैं बताऊँ, अब पता नहीं यहाँ पे एप्पल की तारीफ़ करनी चाहिए या गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तारीफ़ करनी चाहिए, लेकिन जो भी है यूज़र को तो अच्छा एक्सपीरियंस मिल रहा है, और वो ये कि इसमें सी टाइप चार्जर देखने को मिलता है। अब क्यों देखने को मिलता है सी टाइप चार्जर? क्यों नहीं एप्पल लाइटनिंग पोर्ट पे काम कर रही है? उनका केबल और उनका चार्जिंग शुरू से ही लाइटनिंग पोर्ट की तरफ रहा है। वो कभी भी थंडरबोल्ट और सी टाइप चार्जर की तरफ, ए टाइप चार्जर की तरफ कभी गई ही नहीं, उसने हमेशा अलग ही लीड किया। तो क्यों बना रहे हैं ये सी टाइप चार्जर? इसका जो आंसर है आप लोग को देखने को मिलेगा मेरी एक नेक्स्ट वीडियो में, जो कि आप ऊपर आई बटन पे क्लिक करके देख सकते हैं कि क्यों आखिर अब एप्पल जो है वो सी टाइप चार्जर बनाने लग गया है, उसके साथ कोई मजबूरी है या खुद मन से बना रहा है। सो यहाँ पर आपको गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को thanks बोलना चाहिए, लेकिन अगर उसका रीज़न जानना है तो आप ऊपर आई बटन पर क्लिक करके उस वीडियो को देख के जान सकते हैं। तो अब हम चलते हैं नेक्स्ट tablet की तरफ, जो कि होने वाला है नंबर टू पे, Samsung tablet S seven plus. अब देखिए यहाँ पर बहुत कंफ्यूजन थी मेरे को सेकंड नंबर पे tablet को रखते वक्त, क्योंकि ये तो पता था कि सैमसंग की तरफ से ही आने वाला है, ठीक है, लेकिन इनके बहुत बहुत आपस में ना बहुत माइनर माइनर पैसों के साथ ना फ़र्क होके और एक नया प्रोडक्ट अच्छा मिल जाता है। जैसे कि एस सेवन प्लस जो है वो आपको देखने को मिलेगा 40 से 50 के बीच में, लेकिन उसी 40 से 50 के बीच में आप लोग को देखने को मिल जाता है सैमसंग का एस सेवन एफ ई। और अगर आप 40 से 50 में अगर देखोगे तो आपको एस एट भी देखने को मिल जाता है, सैमसंग का tablet एस एट, ठीक है। तो ये माइनर से पैसों के साथ थोड़ा-थोड़ा आपको प्रोडक्ट्स में वेरिएशन देखने को मिल जाता है, लेकिन मैं इन तीनों का ही जो लिंक है वो नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। आप पैसे के अकॉर्डिंग देख सकते हैं कि Amazon में उस वक्त क्या प्राइस चल रहा है और उसके अकॉर्डिंग आप उसको बाय कर सकते हैं। तो यहाँ पर अगर अदर स्पेसिफिकेशंस की बात करें, एस सेवन प्लस के स्पेसिफिकेशंस मैं आप लोगों को बता रहा हूँ। एफ ई का भी ऑलमोस्ट सेम ही है और एस एट का थोड़ा सा ऊपर है, लेकिन हाँ मैं एस सेवन प्लस के रिकमेंडेशन दे रहा हूँ क्योंकि वो फोर्टी से फिफ्टी के बीच में तो रहता ही रहता है प्राइस रेंज की अगर मैं बात करूँ तो। आप लोग को यहाँ पर डिस्प्ले साइज़ जो है वो 12.4 इंच का देखने को मिल जाता है विद फोर के रेजोल्यूशन, प्लस 120 हर्ट्स का आप लोग को रिफ्रेश रेट देखने को मिलता है। और अगर एस सेवन प्लस के प्रोसेसर की बात करूं तो 865 अगेन फ्लैगशिप आप लोग को प्रोसेसर देखने को मिलेगा, जो कि है स्नैपड्रैगन 865। और वहीं अगर मैं बैटरी की बात करूं तो बैटरी साइज़ आप लोग को देखने को मिलता है ten thousand ninety M H का आप लोग को बैटरी साइज़ देखने को मिलता है।
विद 45 वॉट का चार्जर के साथ। अब क्योंकि इतना बड़ा बैटरी है तो उसको जल्दी चार्ज करने के लिए ज़्यादा वॉट भी चाहिए, जो कि ये प्रोवाइड करते हैं अपने अडेप्टर में। 45 वॉट का आप लोग को अडेप्टर देखने को मिलता है। कैमरे की अगर बात करें तो रियर में आप लोग को 13 और प्लस 5 देखने को मिलता है, मतलब कि ड्यूल कैमरा है। और फ्रंट की अगर बात करूं तो 8 मेगापिक्सल का आप लोग को देखने को मिलता है। और जिस वेरिएंट की मैं बात कर रहा हूं जो आप लोगों को 40 से 50 के अंदर देखने को मिलेगा, वो आता है आपका सिक्स जी बी रैम के साथ plus one twenty eight G B storage के साथ आप लोग को देखने को मिलता है। और इसके स्पेशल अगर मैं बात करूं, एक एक्स्ट्रा अगर बात करें फीचर की या यूएसपी की, तो इसके साथ ना आपको एस पेन भी देखने को मिलता है। जो stylus है वो इसी के साथ ही देखने को मिलता है। आप कोई से भी तीनों वेरिएंट ले सकते हैं, एस सेवन प्लस जिसकी मैं बात कर रहा हूँ, या आप एस सेवन एफ ई या फिर एस एट, तीनों में ही आप लोग को इन बॉक्स जो है आप लोग को एस पेन देखने को मिलता है। और यहाँ पर नंबर वन पे जो आप लोग को tablet देखने को मिलता है, और I think so कि आपके माइंड में ऑलरेडी आ चुका होगा कि मैं नंबर वन पे किसको ही रखूँगा, और वो अगेन आता है एप्पल की तरफ से iPad, आप कह सकते हो iPad Air 5। इसकी अगर मैं शुरू में ही आपको डिस्क्लेमर के साथ अगर प्राइसिंग बताऊँ ना, तो ये थोड़ा सा 50 प्लस में चलता है, पचास हज़ार के अंदर नहीं आता, लेकिन थोड़ा सा 50 प्लस में चलता है। लेकिन फिर भी मैंने इसको इंक्लूड करके नंबर वन पे इसलिए रखा, आपको मैं इसका फ़र्क बताता हूँ कि कितना फ़र्क पड़ जाता है सिर्फ थोड़े से पैसों के साथ। 50 प्लस के अगर आप हल्का सा भी बजट बना लेते हो और इस tablet को ले लेते हो करूँ, तो यहाँ पर जो प्रोसेसर है वो एम वन चिप लगा हुआ है। एम वन चिप का मतलब ये है कि जो इनके laptop में चिपसेट लगता है वो चिप इसके अंदर लगा हुआ है इस tablet के अंदर। आप ये कह सकते हो कि चूहे के भेस में शेर घुसा पड़ा है, ये वाली आप डायरेक्ट डायरेक्ट बात मान सकते हो कि एम वन का चिप लगा रखा है। और एम वन चिप अगर आप इनके laptop के प्रोडक्ट को जाके चेक करोगे ना, उसमें एम वन का चिप लगता है जो कि इन्होंने tablet में लगाया है, मोबाइल का नहीं लगाया है, यहाँ पर लगाया गया है laptop का। मतलब इतना पावरफुल है ये, इसलिए मैंने इसको 50 प्लस में लेकिन फिर भी कंसिडर किया कि अगर आप थोड़ा सा ही बजट रखते हो ना तो आपको एक सजेशन बहुत अच्छी मिल जाएगी, और वो ये है कि आपको इस tablet की तरफ तो ज़रूर से जाना चाहिए। स्क्रीन साइज़ की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे आप लोगों को स्क्रीन साइज़ देखने को मिलता है 10.9 इंच का, और बाकी सारी खूबी आप लोगों को पता ही है कि बाकी सारी इसके अंदर खूबी देखने को मिलेगी क्योंकि एप्पल की तरफ से आ रहा है। लेकिन मैं अगर वेरिएंट की बात करूँ तो वेरिएंट यहाँ पे आप लोगों को देखने को मिलता है सिक्सटी फोर जी बी का, जो कि आपको 50 प्लस में देखने को मिल जाएगा। कलर्स इतने प्यारे प्यारे, कलर्स इतने प्यारे प्यारे कि आप चूज़ करते थक जाओगे कि कौन सा वाला कलर जो है वो मैं लूँ। सो आई होप सो कि आपको समझ में आया होगा और ये पूरी वीडियो समझ में आई होगी और एक नॉलेज भी मिली होगी। सिर्फ बाइंग गाइड नहीं मिला होगा बल्कि एक नॉलेज भी मिली होगी, कुछ हिस्ट्री के बारे में, कुछ नॉलेज के बारे में, कुछ इंट्रोडक्शन के बारे में, tablet के बारे में, iPad के बारे में। एंड गाइज अगर आपको ये इन्फॉर्मेशन यूज़फुल लगी है और वीडियो समझ में आई है तो इस वीडियो को आप लाइक करके सब्सक्राइब ज़रूर से कर सकते हैं और एक प्यारा सा कमेंट कर सकते हैं कि आपको ये वीडियो कितनी पसंद आई, क्योंकि आपके इस प्यारे से कमेंट से मुझे अप्रिसिएशन मिलता है। सो, मिलते हैं फिर एक नेक्स्ट वीडियो में। तब तक अगर चाहें तो आप मेरी दो वीडियोस को देख सकते हैं जो मैं रिकमेंड करूंगा। सबसे पहला कि आपको एप्पल के iPad क्यों लेने चाहिए, कौन से ऐसे 10 पॉइंट्स हैं एप्पल के बारे में जो इसको मार्केट लीड बनाता है, या तो आप उस वीडियो को देख सकते हैं, या दूसरी वीडियो जो मैं आपको रिकमेंड करूंगा वो मैं करूंगा कि अगर आपके पास इतना बजट नहीं है तो अंडर ट्वेंटी के के अंदर कौन सा tablet लेना चाहिए और क्या लेना भी चाहिए, इसके ऊपर भी हम बात करेंगे। तो आप उसके लिए ये नीचे वाली वीडियो देख सकते हैं। और अगर आपको जानना है कि एप्पल क्यों कंसीडर करना चाहिए iPad के मामले में, तो उसके लिए आप मेरी ऊपर वाली वीडियो देख सकते हैं। सो मिलते हैं फिर किसी एक नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care.